आज लेकर आई हूँ इविनिंग स्नाक्स चने की डाल के वड़े और अधरक वाली चाय बहुत टेस्टी और सेंपल इसको हम बना के खा सकते ही चलिए बनाना शुरू करेंगे सबसे पहले मेरे चानल को सब्सक्राइब करिए अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं उसके लिए म भी हो लिया है दाल अच्छे से भी होना बहुत ज़रूरी है जबी हमारे बड़े बहुत अच्छे बनेंगे इसको मिक्सी जार में डालेंगे आधा टीस्पुन जीरा टेस्ट के साब से नमक अड़ करें तीन हरेमेज और एक इंच अद्रक के टुकडे को भी छोट छोटे पीसस में कट करके डाल देंगे इसको हम कोर्सली ग्राइंड करेंगे ज्यादा फाइन पेस्ट मत बनाईए कोर्सली इसको ग्राइंड करेंगे थोड़े से दाल भी रुग गए ही देखिए इस तरह के से ह एक बाउल में डालते हैं फाइनली चॉपड हरा धनिया डालेंगे एक कप के खरीब अनियंस भी डाल लेते हैं मैंने इस तरीखे से फाइंड चॉप किया है अनियंस को ज्यादा डालने से वड़े अच्छे बनते हैं इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे नमक आपको क फ्लेम को मीडियम टू लो रही उलट पलेट के इसको अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हुए तक फ्राइ कर लेंगे medium to low flame paste process को करिए आपके वड़े भी बहुत क्रिस्पी बनेंगे मैंने batches में इसको वड़ों को इस तरीखे से fry किया है देखी कितने क्रिस्पी golden brown हो चुके ही हमारे वड़े दूसरा batch भी मैंने fry किया है इसको भी एक प्लेट में निकाल के साइड पे रख देंगे हम अध्रक वाली चाय बना लेती है मैंने 1,5 desirable cup दूद लिया ह Inte इसमें 1 टी स्पून चाय की पती और 2 kole शुगर की मैंने कि हैं मैंने यहां पर 2 cup चाय बना रही हो इसके लिए 1,5 लिए 1 बिल चॉटा सा अध्रक के पीसे को इस तरीके से दरदरा सा पेस लें, चाय में डाल देंगे, चाय को अच्छी तरीके से पका लेंगे, हम जब तक दो कप ना हो तब तक इसको पका लेंगे, इसके उपर मलाई भी आ चुकी है, चाय अच्छे से पक चुकी है, कितना अच्छा रंग भी आ चुका है, इसको हम छा आप भी इस इविणिंग में जरूर रहे करिए आपको बहुत पसंद आने वाला है वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करिए साथ बेल लाकान अक्टिवेट करिए मेरे आल वीडियोस आपको देखने को मिलें फिर मिलेंगे ऐसे रहे रेसिपी से थैंक्यू फर वाचिंग